Hey guys, welcome back to my channel Sadhanakirecipe. तो सर्दियों के मौसम में मार्केट में मेथी की भरमार बहुत ही ज़्यादा होती है। तो सर्दियों के दिनों में मेथी के थेपले अगर हम नहीं खाए तो हमने क्या खाया फिर। तो चलिए इस आसान सी मेथी के थेपले की रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने 100 ग्राम के करीबन मेथी लेके रखा हुआ है। मेथी के बड़े बड़े डंठल, मोटे डंठल मैंने तोड़ के इसे सुधार के रख लिया है। सुधारने के बाद हमने इसे तीन से चार बार पानी से अच्छे से धो के इसे हमने थोड़ी देर के लिए पानी में डुबा के रख लिया था। उसके बाद हम इसे पानी से बाहर निचोड़ते हुए निकाल लेंगे और एक प्लेट में हम रख लेंगे। तो चलिए यहाँ पे हमने मेथी को अच्छे से धो लिया है। आप चाहें तो मेथी को आ, काटने के बाद भी धो सकते हैं। तो हमने यहाँ पे मेथी को पहले धो लिया है। धोने के बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से इसे गुच्छे में हम पकड़ लेंगे। उसके बाद बस इस तरीके से हमें इसे बारीक बारीक काट के तैयार कर लेना है। इसे हमें एकदम बारीक काटना है। देखिए इस तरीके से हमें इसे तीन से चार बार कट कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सारे मेथी के पत्तों को बारीक काट लिया है। तो चलिए हम पहले आटा लगा लेते हैं। तो आटा लगाने के लिए यहाँ पे हमने लिया है एक बड़ा सा परात। उसमें हम डालेंगे डेढ़ कटोरी के करीबन गेहूं का आटा। तो थेपले में गेहूं का आटा और बेसन डलता है। तो अभी तो हमने यहाँ पे डेढ़ कटोरी गेहूं का आटा लिया है। उसके बाद यहाँ पे हमने मेथी के पत्ते डाल दिए हैं। फिर यहाँ पे हम डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच जीरा यहाँ पे हम डालेंगे। फिर यहाँ पे हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो नमक डालने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे थोड़ा सा हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच मिर्च का पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पे हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मैंने यहाँ पे डाला है अमचूर पाउडर। आप यहाँ पे दही का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर सबसे लास्ट में हम डालेंगे आधा कटोरी बेसन। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ कटोरी गेहूं के आटे में आधा कटोरी बेसन ही डाला है। तो इस मेजरमेंट का आपको विशेष ध्यान रखना पड़ेगा, तभी आपका थेपला बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होगा। तो सारी चीज़ों को हम इस तरीके से पहले सूखे में मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, या तो आप धनिया और मिर्च को भी पीस कर डाल सकते हैं। तो मैं तो यहाँ पे इसे बिना लहसुन प्याज के बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं डाला है। अब इसे मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे तीन छोटे चम्मच तेल। तो तेल की जगह पे आप घी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने तेल डाल दिया है। तेल डालने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका सॉफ्ट डो लगाकर तैयार कर लेंगे। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने आटे को गूंथ के तैयार कर लिया है। हमने इसका डो बना के तैयार कर लिया है। इसे हम थोड़ा सा और अच्छे से मसल लेंगे।
उसके बाद हम इसे ढक कर 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। रेस्ट पे छोड़ने से क्या होता है, जो आटा होता है ना, वो अच्छे से सेट हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे 15 मिनट हो चुके हैं और हम अपने आटे को चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा आटा काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। हमने इसे बहुत ही सॉफ्ट गूंथ के तैयार किया है। अगर आप आटे को सॉफ्ट गूंथेंगे ना तो आपका थेपला बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होगा। अगर आप आटे को हार्ड गूंथेंगे तो आपका जो थेपला बनेगा ना वो बीच बीच से क्रैक हो जाएगा और सॉफ्ट नहीं बन पाएगा। तो चलिए हम इसकी लोइयां तोड़ लेते हैं। तो नॉर्मल रोटी के लिए जो हम लोई तोड़ते हैं ना, बस वही साइज़ की हम यहाँ पे लोई तोड़ लेंगे। तो देखिए यहाँ पे इसी तरीके से हमें सारी लोइयों को बना के तैयार कर लेना है। देखिए इस तरीके से हमें गोल गोल करते हुए बस हल्के हाथों से इसे दबाते हुए इसकी लोइयां बना लेनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मुझे जितने थेपले बनाने थे ना उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे लोइयां बना के रख ली है। तो लोइयां तो हमारी बन चुकी है, अब इसे हम बेलेंगे। तो बेलने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है बेलन चौकी। अब चौकी में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और तेल को हम इसमें अच्छे से फैला लेंगे। तो मैं आपको थेपले को दो तरीके से बेलना बताऊंगी, एक तो ऑयल में और दूसरा आटे में। तो सबसे पहले हम ऑयल वाले को बेल के तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने चौकी में रख ली है लोई को और बस बेलन चलाएंगे। हल्के हाथों से हमें यहाँ पे बेलन चलाना है और हमें इसे गोल रोटी के शेप में बेल के तैयार कर लेना है। जैसे हम गेहूं के आटे की नॉर्मल रोटी बनाते हैं ना, सेम वैसे ही इसे हमें गोल गोल बना के तैयार कर लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने थेपले को बेल के तैयार कर लिया है। देखिए, तो इसे हम रख लेते हैं एक प्लेट में और दूसरे वाले थेपले को भी बना के हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने चौकी में रख दी है लोई। लोई के ऊपर हम थोड़ा सा आटा लगाएंगे। तो देखिए लोई को हम आटे से अच्छे से कोट कर लेंगे। तो कोट करने के बाद हमें क्या करना है, नॉर्मल रोटी को जैसे हम गोल गोल बेल के तैयार करते हैं ना, सेम उसी प्रोसेस से इसे भी हमें गोल बेल के तैयार कर लेनी है। तो दोनों ही तरीका बहुत इजी है फ्रेंड्स, चाहे आप इसे ऑयल में बेल के तैयार करें या तो आप आटे में बेल के तैयार करें, ये बहुत ही इजी तरीके से बन जाता है। तो इसी तरीके से हम सारे थेपलों को बेल के तैयार कर लेंगे। उसके बाद हम इसे सेक लेंगे। तो सेकने के लिए यहाँ पे हमारा तवा भी गर्म हो चुका है। तवा के गर्म होते ही यहाँ पे हम डाल देंगे थेपले को और जब ये नीचे से थोड़ी सी सिक जाए ना तो इसके बाद इसे हम पलट लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो थेपला है वो थोड़ी सी सिक चुकी है, तो इसे हम पहले पलट लेंगे और पलटने के बाद इसके ऊपर हम थोड़ा सा घी लगा लेंगे। अगर आपको घी नहीं पसंद है तो आप यहाँ पे बटर या तो ऑयल का भी यूज कर सकते हैं। तो घी लगाने के बाद हम इसे फिर से पलट लेंगे और दूसरे साइड भी हम इसमें अच्छे से घी लगा लेंगे। थेपले में जितना ज़्यादा आप घी लगाओ ना, थेपले का टेस्ट उतना ही बढ़ जाता है। तो देखिए हमने दोनों साइड घी अच्छे से लगा लिया है। उसके बाद हम चम्मच की हेल्प से इसे थोड़ा सा दबाते हुए अच्छे से सेक लेंगे ताकि ये कहीं से भी कच्ची न रह जाए।
तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे जो हमारा थेपला है ना, दोनों साइड से बढ़िया सा सिक चुका है। तो इसे हम निकाल लेंगे बाहर और इसी तरीके से हम सारे थेपलों को सेक के तैयार कर लेंगे। तो मेरी रेसिपी आप सभी को कैसी लगी फ्रेंड्स, अच्छी लगी होगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर से कीजिएगा और बेल आइकॉन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो लो जी, यहाँ पे हमने इसे सर्व कर लिया है और यहाँ पे जो हमारा थेपला है बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। तो मिलते हैं इसी तरीके की अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।